हेलो, नमस्कार दोस्तों, स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में APEXport में आपका। आज मैं एक नया टॉपिक लेके आ रहा हूँ जो है जॉब वर्सेस बिजनेसमैन। हमें क्या करना चाहिए आज की डेट में, जॉब का भी और बिजनेस का भी, हमें किस फील्ड में जाना चाहिए। एक मैं बात आपको बताना चाहता हूँ, जैसे तीन प्रकार की क्लासेस होती हैं जो भी इंडिया में मानी गई है पूरे वर्ल्ड में इकोनॉमी के हिसाब से, जैसे lower class, middle class, upper class. अब जो लोअर है वो बेसिकली जैसे इस, इस लोअर क्लास में किसी को भी कोई भी काम मिलेगा, जॉब होगी या बिजनेस होगा, वो कर लेगा आराम से। इस मिडिल क्लास में बेसिकली क्या होता है, जो जॉब वगैरह होगी वो ही ज़्यादा करते हैं, बिजनेस वगैरह कम करते हैं, क्योंकि छोटा काम ये करेंगे नहीं, क्योंकि वो करने में शर्म आती है। और जॉब करने में चलो ठीक है, अच्छी जॉब होगी तो कर लेंगे, बिजनेस इस, इस वाले में करते नहीं, क्योंकि इसमें ज़्यादातर बिजनेस को अच्छा नहीं माना जाता मिडिल क्लास में, जो मैं आपको अपनी इस वीडियो में या नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। और अपर क्लास क्या होती है, अपर क्लास मैक्सिमम ये जॉब वगैरह बड़े कम करते हैं, ये सारे के सारे बिजनेस पे ही फोकस करते हैं। तो मैं आपको बताना चाहता हूँ, जैसे जॉब है, ये जॉब जैसे हमारे जैसे जॉब से कभी कोई ऐसा मिलेनियर तो बना नहीं, बिलेनियर तो बना नहीं आज तक जॉब से। मैं ये नहीं कर रहा कि बुराई कर रहा हूँ जॉब की या बिजनेसमैन की, ये जस्ट मैंने बता दिया। एजुकेशन सिस्टम में हमारे ये सिखाया जाता है, हाँ जी एटी परसेंट नंबर ले आओ, आप बैंक में लग जाएंगे, आप किसी अच्छी एमएनसी कंपनी में लग जाएंगे, स्टडी करते रहो, इस तरह से करते रहो। क्रिएटिव माइंड, क्रिएटिव आइडिया हमारे माइंड में आते नहीं है, क्योंकि हमारे ऊपर होता है कि जॉब ही करनी है हमने और जॉब से ही हमने अर्न करना है, अपना सब कुछ जो भी है, अपने जो एक्सपेंसेस है, इनकम है, इसी से कमाना है। अब जैसे ही एजुकेशन सिस्टम में हमारे बोला जाता है कि ओनली do जॉब, आप सिर्फ जॉब करो और उसी से अपना शांति से आप चलाओ, अपने घर का गुजारा करो या कैसे भी करो, इस तरह से बताया जाता है। इसमें क्या होता है, जैसे जिसमें परसेंटेज आप हाई लाएंगे, जैसे बोलते हैं कि नाइन्टी परसेंट लाओ आप अच्छी जॉब मिलेगी, अच्छी प्लेसमेंट होगी, इसी पे फोकस किया जाता है। बोला जाता है कि हाँ जी आपकी सोसाइटी में रिस्पेक्ट होगी, मैरिज के लिए कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी, और भी सोसाइटीज़ में आपकी रिस्पेक्ट होगी, ये सारी चीज़ें हमें बताई जाती है एजुकेशन सिस्टम में। एक आधी नॉर्मल सी कार ले लो, उसकी ईएमआई भरते रहो, हाउस लोन ले लो और उसका ईएमआई भरते रहो, यही हमें जॉब में सिखाया जाता है। और भी डिफरेंट टाइप के मिथ हैं जो भी जॉब में हो, होंगे, पर नोबडी ये कोई नहीं बोलता कि हाँ जी आप बिजनेस करो, इस तरह से करो, मेनली मिडिल क्लास में, ठीक है। एक थ्योरी है यहाँ पे किसी जो भी है इकोनॉमी के, उन्होंने दी हुई है। एक स्टूडेंट ए होता है, एक स्टूडेंट बी, सी बोला जाता है, सी, स्टूडेंट सी। जो ए वाला स्टूडेंट है वो basically ninety percent, ninety nine percent जो जाते हैं वो जाते हैं जॉब में ही। वो किस तरह से? क्योंकि जो ए वाला स्टूडेंट है तो वो हाई स्कॉलर होता है, वो जॉब के लिए बना होता है, वो उसके सिवा कुछ भी नहीं सोचता अपने परसेंटेज की वजह से, जो भी अपर मार्क्स आएंगे उसकी वजह से वो सोचता है कि मुझे बस इतने मार्क्स लाने हैं और अच्छी सी एक जॉब ले लेनी है। और जो स्टूडेंट सी होता है वो सारी तरफ सोचता है कि हाँ जी ये हो गया तो मैं इसके बाद ये करूँगा, वो फ्रीली ऑफ माइंड होता है। उसको एवरेज सा स्टूडेंट बोल देंगे कि हाँ जी सिक्सटी टू सेवेंटी परसेंट ले आएगा, उसको बेसिक टर्म सारी चीज़ें पता है, मार्क्स की बात कर रहा हूँ मैं, उसको बेसिक चीज़ें सारी पता होती है कि क्या क्या मैंने करना है, क्या क्या नहीं करना है, और वो ऑलराउंडर टाइप का होता है बंदा। ये ज़्यादा ज़्यादातर सक्सेसफुल ही होता है। सक्सेसफुल आज की डेट में मीनिंग है ज़्यादा पैसे कमाने से या अपर क्लास में पहुंचने के लिए कोई सक्सेसफुल या अपर क्लास में पहुंचने के लिए बिजनेसमैन या आदि कुछ भी है उनको माना जाता है। इसमें एक अल्फ़ाबेट थ्योरी होती है। अल्फ़ाबेट थ्योरी मैं आपको बता दूं किस तरह की होती है। जैसे इसमें होते हैं alphabet E S B I. E का मतलब है एम्प्लॉय। एम्प्लॉय होंगे जो भी जैसे किसी फर्म में लगे हुए हैं या किसी गवर्नमेंट जॉब में लगे हुए हैं, वो होते हैं एम्प्लॉय, जो भी हम काम करते हैं। सेल्फ एम्प्लॉय हो गए, जैसे लॉयर हो गए, डॉक्टर हो गया, कोई क्लिनिक हो गया, उनको बोलेंगे सेल्फ एम्प्लॉय। बी से आ गया बिजनेसमैन, जो भी अपना बिजनेस किसी कंपनी है कोई भी है, जैसे टाटा है, बिरला है, उस तरह के बिजनेसमैन मैं बोल रहा हूँ मैं। इन्वेस्टर हो गए, जैसे राकेश झुनझुनवाला है, वॉरेन बफे हैं या विजय केडिया जी हैं, इस तरह के हो गए इन्वेस्टमेंट। अब जो एम्प्लॉय है इसमें क्या होता है, मैं बेसिकली इसमें इसके एक्सपेंसेस होती है एटी परसेंट, या भी जो भी बचा होता है थोड़ा बहुत, इनको इतना पता भी नहीं होता भाई हाँ जी कहाँ पे इन्वेस्ट करना है, ये छोटे मोटे करेंगे एफडी वगैरह या पीपीएफ फंड में, इसमें करेंगे। इसमें जो है वो ट्रैप में ही फंसा रहेगा बंदा। सेल्फ एम्प्लॉय होता है ये थोड़ा, इसमें थोड़ा सा ज़्यादा प्रॉफिट होता है, इसमें इनकम कम होती है, जैसे इसमें बोल सकते हैं इसमें बिजनेस के तौर पे भी होता है, जैसे लॉयर हो गए वो आगे केस लड़ेंगे, या जैसे डॉक्टर हो गए, इसमें भी इनकम ज़्यादा होती है और एक्सपेंसेस कम होते हैं। बिजनेस में भी यही होता है, मैक्सिमम एक्सपेंसेस कम करते हैं और इनकम ज़्यादा करते हैं। और इन्वेस्टर में क्या होता है, इसमें एक्सपेंसेस, ये जो बंदे होते हैं ये एक्सपेंसेस कम करते हैं और इनकम ज़्यादा करते हैं। अब इस ट्रैप से अगर ये है, इससे निकलना हो तो सीधा इन्वेस्टिंग पे भी पहुंच सकते हैं, इससे निकलना हो तो ये पहुंच सकते हैं, इस पे निकलना हो ये भी। पर ये वाले बंदे ज़्यादा सक्सेसफुल होते हैं। वो क्यों? क्योंकि इनके पास इनकम कम होगी तो ये कम ही अमाउंट इन्वेस्ट कर सकते हैं, इसके पास थोड़ी और ज़्यादा होगी ये कम कर सकते हैं, ये कम, इससे ज़्यादा, इससे जो भी होगी आपकी इनकम इसके पास सबसे ज़्यादा होगी तो ये ज़्यादा इन्वेस्ट करेगा, ज़्यादा प्रॉफिट करेगा। इस तरह से ये ट्रैप चलता है, इस तरह से सारा का सारा ये ट्रैक चलता है। और इसी तरह से आप हाँ जी, अब यहाँ तक जो आपको समझ आ गया थोड़ा बहुत तो मैं बताऊंगा। आगे ये कि मैं जॉब की कोई बुराई नहीं कर रहा हूँ, हाँ जी जॉब भी अपनी जगह ठीक है, पर ये है कि इससे भी आगे निकलना पड़ेगा, क्योंकि जॉब से भी कभी ऐसा नहीं है कोई बीएमडब्ल्यू ले सकता है या कोई कोई और चीज़ ले सकता है, ये नॉर्मली रहेगी चीज़ें सारी की सारी। पर यह है कि बिजनेस भी आप करने लगे ऐसे ही कि हाँ जी विदाउट फैक्ट जाने हुए, हाँ जी अब जैसे कोई ये बंदा है नाइन स्टूडेंट ए है, ये पूरी अपनी जान लगा देता है यहाँ पे पढ़ने के लिए, और ये जो स्टूडेंट सी है बिजनेस में पूरी अपनी जान लगा देता है, तब जाके वो सक्सेसफुल होता है। इस तरह से तो बहुत सारे लोग आते हैं बिजनेस करने के लिए, ठप हो जाते हैं, पर ये भी अपना पूरा हंड्रेड परसेंट देता है, तब जाके यहाँ पे सक्सेसफुल हो पाता है। अब आने वाले टाइम में जॉब सिक्योरिटी नहीं है, क्योंकि आने वाला टाइम है एआई का, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का, तो मैक्सिमम जॉब्स जा सकती हैं आने वाले टाइम में। तो हमें अपना ये है कि सोर्स ऑफ इनकम एक नहीं एक से ज़्यादा बनाने चाहिए, जैसे हम अर्निंग कर सकें। आगे नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों ये बताऊंगा आपको लोअर क्लास, मिडिल क्लास और अपर क्लास, इसमें सबसे ज़्यादा ट्रैप में फंसे हुए हैं मिडिल क्लास के लोग। ये मैं सारी चीज़ें आपको बताऊंगा नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, please like the subscribe and channel mine, ठीक है।